Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सिंचाई परियोजना से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में, जो पिछले एग्जामों में बार बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन क्वेश्चनों को व्याख्या सहित इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। आज का पहला क्वेश्चन है, जिला एवं परियोजना के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका जो एक कथन है, चित्तौड़गढ़ राणा प्रताप सागर बांध है, अजमेर में बीसलपुर परियोजना है वो नहीं है। अगला है उदयपुर में मानसी वाकल परियोजना है और प्रतापगढ़ में जाखम परियोजना है, लेकिन अजमेर में बीसलपुर परियोजना नहीं है। ये बनास जो नदी है उस पर है, बीसलपुर जो टोंक में है। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा सही सुमेलित युग्म नहीं है? तो एक नंबर पर है लिफ्ट नहर, दो नंबर पर है लाभान्वित जिले, हमें उनका सुमेलित करना है। तो पन्नालाल बारूपाल है वो बीकानेर नागौर जो लिफ्ट नहर है वो लाभान्वित जिले है, बीकानेर और नागौर। वीर तेजाजी जो लिफ्ट नहर है उससे बीकानेर जिला है वो लाभान्वित है। बरकतुल्ला खां जैसलमेर और बाड़मेर, डॉक्टर करणी सिंह हनुमानगढ़, ये गलत है। चार नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सही परियोजना का संबंध किससे है? एक नंबर ऑप्शन जवाई बांध, दो नंबर टोरडी सागर बांध और तीन नंबर खारी बांध, चार नंबर मोरेल बांध। तो इसका करेक्ट आंसर है चार नंबर ऑप्शन मोरेल बांध। सही परियोजना है वो मोरेल बांध से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के थार मरुस्थल की परंपरागत जल संग्रहण तकनीकी कौन सी है? तो टांका। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, टांका। अगला जो क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी फीडर या राजस्थान फीडर की लंबाई कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है 204 किलोमीटर, 204 किमी। इंदिरा गांधी फीडर की लंबाई है, राजस्थान फीडर की लंबाई है 204। एक नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लिफ्ट नजर परियोजना परियोजना पेयजल उपलब्धता क्षेत्र सम्मिलित नहीं है? कौन सी जो लिफ्ट नहर है जो पेयजल उपलब्धता क्षेत्र है उनसे संबंधित नहीं है? एक नंबर है कंवर सेन बीकानेर गंगानगर सही है। गंदेली सावा जो लिफ्ट नहर है उससे चूरू लाभान्वित है। और गजनेर पन्नालाल बरुपाल बीकानेर और नागौर है। राजीव गांधी से जैसलमेर नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान की अंतरजातीय सिंचाई परियोजना नहीं है? अंतरजातीय सिंचाई परियोजना इनमें से कौन सी नहीं है? एक नंबर जाखर परियोजना, जाखम परियोजना, दो नंबर भाखड़ा नांगल परियोजना, तीन नंबर जवाई परियोजना और चार नंबर व्यास परियोजना। तो इसका करेक्ट आंसर है जाखम परियोजना और व्यास परियोजना, दो इस, इसका करेक्ट आंसर है। दोनों जो परियोजनाएं हैं वो सही नहीं है, जाखम परियोजना और व्यास परियोजना। अंतरजातीय सिंचाई परियोजना ये दोनों नहीं है। बाकी भाखड़ा नांगल परियोजना, जवाई परियोजना ये अंतरजातीय सिंचाई परियोजना है।
इसका करेक्ट आंसर होगा एक और तीन, चार नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, माही परियोजना से लाभान्वित होने वाला जिला कौन सा है? तो माही नदी आपको पता होगा कहाँ पर है, बांसवाड़ा डूंगरपुर जो क्षेत्र है वहाँ पर है, दक्षिणी क्षेत्र राजस्थान का। तो यहाँ पर कोटा, बूंदी, झालावाड़ दिया गया है, लेकिन ये नहीं है, यहाँ पर सिर्फ बांसवाड़ा है। बांसवाड़ा में माही परियोजना है। चार नंबर, तीन नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चंबल घाटी विकास परियोजना एक संयुक्त बहुउद्देशीय परियोजना है जिसके पानी और बिजली में कौन से राज्य की बराबर हिस्सेदारी है? तो इसका करेक्ट आंसर राजस्थान और मध्य प्रदेश दोनों की चंबल घाटी विकास योजना में 50-50% की हिस्सेदारी है। तो दो नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि चंबल घाटी विकास परियोजना है उसमें प्रतिशत जो अनुपात है वो दिया जाता है कि पचास अनुपात पचास, साठ अनुपात चालीस, इस तरह से दिया जाता है। तो इसमें देखिए बराबर हिस्सा हिस्सा है तो पचास पचास का है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा राजस्थान और मध्य प्रदेश। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान के निम्नलिखित में से किन दो जिलों में तालाबों से सिंचाई का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? यानी तालाब से सिंचाई करने वाले सबसे ज़्यादा जिले कौन से हैं? दो जिले हैं। तो देखिए इनका जो ऑप्शन है वो ऑप्शन सही नहीं है। राजस्थान में तालाबों की सिंचाई कुल सिंचित क्षेत्रफल के 0.6% भाग में होती है और तालाबों से सिंचाई है वो भीलवाड़ा में दूसरा स्थान और उदयपुर का है, दूसरा स्थान उदयपुर का और प्रथम स्थान भीलवाड़ा का है। राजस्थान के दक्षिणी में और दक्षिणी पूर्वी भाग में तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई है वो की जाती है। तो इन ऑप्शन में ये नहीं है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर आप देख सकते हैं 0.6% तो, तो तालाबों से सिंचाई होती है राजस्थान के अंदर। बाकी पहला भीलवाड़ा और दूसरा दूसरे नंबर पर उदयपुर जो जिला है, तो ये दो जिले हो गए सर्वाधिक तालाबों से सिंचाई वाले। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की निम्नलिखित में से किस सिंचाई परियोजना द्वारा दाब, छिड़काव, स्प्रिंकलर या सिंचाई प्रणाली को अनिवार्य बना दिया गया है? तो नर्मदा नहर जो परियोजना है वहाँ पर स्प्रिंकलर या छिड़काव दिया जाता है, तो ये अनिवार्य है। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगर सिंचाई करनी है तो वो छिड़काव या स्प्रिंकलर के द्वारा ही दी जाएगी। अगला जो क्वेश्चन है, कौन से जिले गजनेर लिफ्ट नहर से लाभान्वित है? गजनेर लिफ्ट नहर से बीकानेर और नागौर का जो क्षेत्र है वो लाभान्वित है। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, बीकानेर और नागौर। वर्षा जल संग्रहण करने वाला रानीसर टांका कहाँ स्थित है? रानीसर टांका जोधपुर में है। दो नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का कितना सतही जल राजस्थान में मिलता है? तो आपको पता होगा एक पॉइंट सोलह प्रतिशत राजस्थान में भारत का जल है। और भूमि की बात करें तो दस पॉइंट इकचालीस प्रतिशत है राजस्थान की भूमि भारत की। भारत की भूमि का दस पॉइंट इकचालीस प्रतिशत राजस्थान में है और एक पॉइंट सोलह प्रतिशत जल है वो राजस्थान में है।
अगला क्वेश्चन है, सोम कागदर सिंचाई परियोजना किस जिले में स्थित है? तो सोम कागदर उदयपुर में है। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंचाई परियोजना व जिला सुमेलित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है चोली डूंगरपुर। दो नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में नर्मदा नहर की लंबाई कितनी है? तो नर्मदा नहर की लंबाई है दोस्तों चौहत्तर किलोमीटर। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, चौहत्तर किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में सेम की समस्या द्वारा कृषि को क्षति पहुंचती है? तो हनुमानगढ़ का जो क्षेत्र है वहां पर सेम सर्वाधिक आती है, सेम की समस्या है हनुमानगढ़ जिले में, इसलिए करेक्ट आंसर होगा हनुमानगढ़, सेम समस्या द्वारा कृषि को क्षति पहुंचती है। अगला क्वेश्चन है, बीसलपुर बांध में पानी की आवक बढ़ाने हेतु निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना तैयार की गई है? तो वो है ब्राह्मणी और बनास जो परियोजना वो तैयार की गई है बीसलपुर बांध में। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ब्राह्मणी और बनास। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के कौन से जिले नर्मदा नहर परियोजना के अंतर्गत शामिल किए गए हैं? नर्मदा नहर परियोजना के अंतर्गत राजस्थान के जालोर और बाड़मेर जिले हैं वो शामिल किए गए हैं। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को हमें मिलान करना है। एक तरफ बांध दिए गए हैं, दूसरी तरफ अवस्थिति जो है उनकी वो बताई गई है। तो मेजा बांध है, मेजा बांध कहाँ पर है? भीलवाड़ा में है। और जवाई बांध पाली में है, जाखम बांध प्रतापगढ़ में है, माही बजाज सागर बांध बांसवाड़ा में है। देखते हैं ऑप्शन कौन सा इसमें मिलान है। तो देखिए एक नंबर, एक नंबर पर है मेजा बांध भीलवाड़ा में है और जाखम बांध है वो प्रतापगढ़ में है, जवाई बांध पाली में है और माही बजाज बांसवाड़ा में है। तो इसका एक नंबर ऑप्शन सही होगा, तीन दो चार एक। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा योजना से सर्वाधिक लाभान्वित जिला कौन सा है? तो नर्मदा जो योजना है वो बा, बाड़मेर और जालोर में है, लेकिन सर्वाधिक जालोर जिला है वो लाभान्वित है। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के निम्न जिलों में से कौन से जिले में गंग नहर से सिंचाई होती है? तो श्री गंगानगर में गंग नहर से सिंचाई होती है। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, जाखम बहुउद्देशीय परियोजना राजस्थान के कौन से जिले से जिले में अवस्थित है? जाखम बहुउद्देशीय परियोजना तो ये प्रतापगढ़ में है। चार नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? एक नंबर जवाई बांध पाली में है, सिद्धमुख चूरू में है और विलास बारा में है, लेकिन बांकली बीकानेर में नहीं है। ये चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा जो सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बहुउद्देशीय परियोजना राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश का संयुक्त उपक्रम है? तो इसका करेक्ट आंसर है चंबल नदी नर्मदा नदी परियोजना, सॉरी नर्मदा नदी परियोजना। नर्मदा नदी है वो राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश में है, लेकिन जो चंबल नदी परियोजना है वो सिर्फ राजस्थान और मध्य प्रदेश में ही है, इसलिए गुजरात को शामिल करें।
तो नर्मदा नदी परियोजना हो जाएगा। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जिले में सेम की समस्या है? तो अभी ये क्वेश्चन आया था, हनुमानगढ़ में सेम की समस्या है। चार नंबर ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा चंबल बहुउद्देशीय परियोजना के अंतर्गत नहीं बना है? चंबल बहुउद्देशीय परियोजना के अंतर्गत नहीं बना है। गांधी सागर बांध है, राणा प्रताप सागर बांध है, जवाहर सागर बांध है, लेकिन पोंग बांध ये नहीं है चंबल परियोजना पर। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भाखड़ा नहर परियोजना के बारे में कौन सा कथन सत्य है? एक नंबर है, ये पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है, यह सही है। इससे हनुमानगढ़ जिले की सिंचाई सुविधा प्राप्त होती है, यह भी सही है। राजस्थान की हिस्सेदारी सत्रह पॉइंट बाईस प्रतिशत नहीं है। दो पॉइंट तीन हेक्टेयर कृषि भूमि कृषिगत भूमि को सिंचित करती है, यह सही है। एक, दो और चार इसका सही है। अगला जो क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना के अनुसार कौन से कथन गलत है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना के अनुसार इनमें से देखना है कौन सा कथन है वो गलत है। तो इसमें क्या है, इस परियोजना से पहले राजस्थान नहर के रूप में जाना जाता था और इसे उन्नीस सौ बयासी में इसका नाम बल बदल कर इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर कर दिया गया था, ये गलत है। इंदिरा गांधी नहर परियोजना में नौ लिफ्ट है और नहर की कल्पना शार्दुल सिंह ने की थी। नहर हरियाणा से नहीं गुजरती है। तो इसके जो गलत है वो कथन चार है, एक, दो, तीन और चार, चारों ही जो कथन है वो गलत है। अगला जो क्वेश्चन है, कौन सा कथन सही नहीं है? इनमें से कौन सा कथन है वो सही नहीं है? एक कथन है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना भारत की सबसे बड़ी नहर परियोजना है। इससे इसमें सात लिफ्ट नहरें हैं जिससे विभिन्न जिलों में पानी होता है, पानी दिया जाता है। इसमें 204 किमी लंबी फीडर नहर है। ये तीनों सही है। ये पोंग बांध से प्रारंभ होती है, सतलज ब्यास नदी के संगम पर स्थित है। ये गलत होगा, चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक पंजाब, हरियाणा और राजस्थान राज्यों की संयुक्त परियोजना सिंचाई परियोजना है? तो पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त सिंचाई परियोजना है गुड़गांव नहर परियोजना। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर का उद्गम किस बांध से होता है? तो हरिके बांध से इंदिरा गांधी नहर का उद्गम होता है। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, हरिके बांध। अगला जो क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित सिंचाई परियोजना और जिले दिए गए हैं उनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? सोम कमला अंबा डूंगरपुर और सोम कागदर राजसमंद और फिर है नोहर सिद्धमुख हनुमानगढ़ और चूरू, सावण बादो कोटा। तो इसमें जो दो नंबर है सोम कागदर, ये राजसमंद में नहीं है, इसका करेक्ट आंसर होगा दो नंबर ऑप्शन जो सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर राजस्थान नहर को किस नदी के नदी से पानी मिलता है? इंदिरा गांधी नहर जिसे राजस्थान नहर भी बोला जाता है, उसको सतलज नदी से पानी मिलता है। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। राजस्थान की परवन बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना निम्न जिलों को सिंचाई सुविधा प्रदान करती हैं।
जो परवन बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना है वो किस किस जिलों को सिंचाई सुविधा प्रदान करती है? झालावाड़, बारां और कोटा जिलों को। तीन जिले हैं, झालावाड़, बारां, कोटा, जिन जिनको परवन नदी है बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना द्वारा इन जिलों में सिंचाई सुविधा प्रदान करती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लिफ्ट नहर या लाभान्वित जिला सम्मिलित नहीं है? एक नंबर पोकरण जो जैसलमेर जोधपुर और दो नंबर वीर तेजाजी नागौर और जोधपुर, ये गलत है। गुरु जम्बेश्वर बीकानेर जोधपुर जैसलमेर और डॉक्टर करणी सिंह वो है बीकानेर जोधपुर, लेकिन दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा जो मिलान सही नहीं है। अगला जो क्वेश्चन है, जवाई बांध योजना से सिंचित जिला कौन सा है? तो जवाई बांध आपको पता है पाली में है, पाली और जालोर दोनों जिले इसमें सिंचित अपनी जो सिंचाई है वो करते हैं जालो जवाई बांध द्वारा, पाली और जालोर जिले। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में मध्यम सिंचाई परियोजनाओं के अंतर्गत के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? राजस्थान में मध्यम सिंचाई परियोजनाओं के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसका करेक्ट आंसर है तकली कोटा जिले में एक, गर, गरडाड़ा बूंदी जिले में है। तकटली जो है वो कोटा में है और गरडाड़ा है वो बूंदी जिले में है। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना का निर्माण किस जिले में किया गया? डूंगरपुर जिले में। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना ये डूंगरपुर जिले में है। अगला क्वेश्चन है, चंबल नदी पर बने हुए निम्नलिखित बांधों में से कौन से राजस्थान में स्थित है? तो चंबल नदी पर बने हुए बांध जो राजस्थान में है तो दो बांध है, तीन बांध है सॉरी। एक तो है कोटा बैराज कोटा में है, गांधी सागर बांध भी है और जवाहर बांध राणा प्रताप सागर, ये चारों बांध है वो चंबल नदी पर है। लेकिन राजस्थान में तीन ही है, एक तो कोटा बैराज है, एक जवाहर सागर बांध है, एक राणा प्रताप सागर है। लेकिन गांधी सागर बांध है वो रा, राजस्थान में नहीं है, ये मध्य प्रदेश में है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए सी डी। अगला जो क्वेश्चन है, कौन सा सुमेलित नहीं है? सिंचाई परियोजना दी गई है और जिला दिया गया है, इसमें से जो सुमेलित नहीं है वो है सिद्धमुख गंगानगर। सिद्धमुख है वो गंगानगर में नहीं है, हनुमानगढ़ चूरू है। जवाई पाली में है, बिसलपुर बांध है वो टोंक में है, पांचवा बांध करौली में है, लेकिन सिद्धमुख गंगानगर नहीं है। सिद्धमुख सिंचाई परियोजना का नाम राजीव गांधी सिद्धमुख नहर परियोजना है और रावी व्यास नदियों के अतिरिक्त जल का उपयोग करने के लिए इस परियोजना का निर्माण किया गया था। इस परियोजना से लाभान्वित जिले हैं हनुमानगढ़, नौर भादरा और चूरू राजगढ़ शार्दुल शार्दुलपुर। यह परियोजना भादरा हनुमानगढ़ में स्थित है। इस परियोजना के लिए पानी है वो भाखड़ा नोंगल हेड वर्क से लाया जाता है सिद्धमुख सिंचाई परियोजना में। अगला जो क्वेश्चन है सिंचाई के जो अगला है सूची फर्स्ट और सूची सेकंड। एक तरफ झील है, दूसरी तरफ जिले हैं, हमें उनका मिलान है वो देखना है कौन सा सही है। तो देखिए नवलखा, नवलखा बूंदी में है, तालाब शाही और कोलायत बीकानेर में है, गेव सागर डूंगरपुर में है और तालाब शाही बच गया वो हो गया धौलपुर में। तो इसका मिलान है वो सही होगा ए दो नंबर ऑप्शन। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले का वाटर शेड वाटर शेड या जल ग्रहण क्षेत्र नीरांचल परियोजना के अंतर्गत आता है? तो वह है जोधपुर। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बताएं, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करें। Thanks for watching, आपका दिन शुभ हो।